हाल वर्ल्ड कप की जो क्रिकेट टूर्नामेंट है वो शुरू हो गई है। भारत ने प्रथम जो जीत है वो दर्ज करवाई है। ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम को भारत ने हराया है। खास करके राजकोट की बात करें तो सौराष्ट्र में से रविंद्र जाडेजा का जो परफॉर्मेंस है वो भी बहुत अच्छा देखने को मिला है। तीन विकेट उन्होंने लिए। हमारे साथ है रविंद्र जाडेजा के बड़ी बहन है, उनसे बात करेंगे। नयनाबा, प्रथम आपकी प्रतिक्रिया, भाई ने जीत दिलाई है इंडिया टीम को।
अ, मैं खुश हूँ। कहना चाहूँगी कि आगाज़ अच्छा है तो अंत भी अच्छा ही होगा। पहला मैच हमने जीत लिया है और आशा करते हैं कि आगे आने वाली जितने भी वर्ल्ड कप के मैचेस है वो इंडिया इसी तरह के इसी तरह से जीते।
खास करके छोटे भाई है, उनके लिए क्या कि, किस तरह के वो क्रिकेट जब खेलता है, पिच पर देखने को मिलता है, किस तरह का आपको अनुभव होता है, किस तरह का फीलिंग, किस तरह का?
देखिए, जब वो खेल रहा होता है तो ज़्यादातर तो अ, मतलब मैं अपने तरीके से अपने टारगेट डिसाइड करती हूँ कि हाँ, ये आज इस तरह की पिच है तो उसे इतनी विकेट मिलनी चाहिए, रविंद्र आज इतनी तो विकेट निकालना ही चाहिए। अ, कल मैंने ऐसा सोचा था कि हाँ, ये पिच अच्छी है, सपोर्ट करने वाली है, तो तीन से चार विकेट तो एटलीस्ट मिलने ही चाहिए और माँ भगवती की कृपा से तीन विकेट निकाले, जो भारत के लिए बहुत अच्छा था। क्रूशियल विकेट थी जो तीन विकेट बीच में आई और वो काफ़ी ज़रूरी थी क्योंकि वहाँ से मैच का टर्निंग पॉइंट होता है। तो जब वो खेलते हैं तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्लेयर ही प्रेशर में रहते हैं। हाँ, अनुभव काफ़ी हो गया है, पर देखिए हर एक मैच का अपना एक अलग लेवल रहता है। जब कोई प्लेयर वो अगर उसी मैच की बात करें तो उस वक्त को देखने का नज़रिया अलग रहता है। तो सिर्फ प्लेयर ही नहीं, प्लेयर के फैमिली मेम्बर हैं वो भी उसी तरह प्रेशर में रहते हैं। अनुभव होने के बावजूद भी देखिए ये गेम है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, तो इट्स अ गेम, कभी भी कोई भी दिशा में मोड़ ले सकता है। तो हाँ, प्रेशर तो हमेशा रहता है, पर आशा करते हैं कि यहाँ बहुत अच्छा परफॉर्म करे एज अ ऑलराउंडर।
खास करके सबसे महत्व मैच मानी जाने वाली है भारत और पाकिस्तान की, अहमदाबाद में खेले जाने वाले, इसके लिए आप क्या?
उसके लिए मैं बहुत ही श्योर हूँ कि अहमदाबाद में मैच है जो हमारे लिए बहुत लकी पिच रही है और पूरा क्राउड भारत को सपोर्ट कर रहा होगा, तो डेफिनेटली, और आज तक हमने कभी पाकिस्तान को जीतने नहीं दिया है, तो इस बार भी यही रिपीटेशन होगा। वो आठवीं बार भी हमसे हारेगी और हम डेफिनेटली मैच जीतने वाले हैं।
खास करके माता जी को भी मन्नत मानी है, माता जी की भी प्रार्थना की है, क्या कहेंगे टीम जीतने के लिए?
देखिए, मैं चाहती हूँ कि इस बार जो 2023 का वर्ल्ड कप है उसमें रविंद्र बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करे और माँ भगवती से मैंने यही मांगा है कि भविष्य में जब भी 2023 के वर्ल्ड कप की बात आए तो भाई का नाम सबसे ऊपर आए कि नहीं, he is the best performance of this World Cup, ऐसा मैंने सोचा है। और मैं माता रानी से मैंने यही मांगा है कि उसका परफॉर्मेंस बेस्ट हो और 2023 का वर्ल्ड कप इंडिया जीत कर आए।
खास ये थे नयनाबा जाडेजा, रविंद्र जाडेजा के बड़े बहन है। कहीं ना कहीं उन्होंने भी मन्नत मांगी है कि इस साल का वर्ल्ड कप है वो भारत जीते और रविंद्र जाडेजा है सबसे अच्छा परफॉर्मेंस करे। राजकोट से भावेश सुंदरवा, ETV Bharat.